Python की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Escape Sequence as a Normal Text के बारे में बताऊंगा क्या होता है Escape Sequence as a Normal Text ये सारे डीटेल्स को हम लोग आज इस वीडियो के अंदर समझने वाले हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करके All Notification को On करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे अल्रेडी मैंने आपको Python के 6 टुटोरियल्स दे दिये हैं और जो लास्ट लेक्चर था लास्ट के दो लेक्चर अगर मैं second last की बात करूँ तो मैंने आपको escape sequences कराया था ठीक है और आज के वीडियो के अंदर उसका बहुत ही बड़ा रोल होने वाल है उसी के ऊपर ये सारा लेक्चर हमारा based है तो make sure आप एक बार इस वीडियो को भी जरूर चेक कर ले और Python की complete playlist की जो link है इस वीडियो का description में मैंने mention किया हुआ है ठीक है और एक बार जरूर playlist section में जाके देखे यहाँ पर आपको game development, whatsapp की तरह chat application development और google की तरह search engine website मैंने बना के दिखाया हुआ है So, अब escape sequence as a normal text है मेरा क्या मतलब है उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैंने एक file create किया और इसको सबसे पहला काम हम यह करते है कि इसको हम लोग save कर रहे है ठीक है तो यहाँ पर मैंने इसको desktop पे save कर लिया all files और यहाँ पर लिख दिया मैंने escape as normal.py ठीक है तो मैंने इसको save कर दिया, save करने के बाद यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मेरी requirement क्या है मुझे screen के उपर कुछ ऐसा print करना है तो आपको जो output देना है ना screen पे वो यह है output line a slash n line b ठीक है अब देखे, output से मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे screen पे as it is यह print करना है as it is से मेरा यह मतलब है कि यह slash n भी print होना चाहिए तो यह बनाने के लिए अगर आप यह सोचोगे कि आप यहाँ पर आ करके direct लिख दोगे print और print के अंदर आप यहाँ पर चाहिए double quote या single quote आपने लगा दिया यहाँ पर line a slash n line b तो यह successful नहीं है, अगर मैं इसको save करूँ और मेरा terminal open कर लो terminal open करके यहाँ पर cd desktop मैंने लगा दिया sorry, मैंने यहाँ पर लिखा cd desktop और जो desktop का d है वो capital रहना चाहिए ठीक है, तो हम already desktop पर है, that's why वो कह रहा है so मैं इसको clear कर लेता हूँ, और यहाँ पर अगर आप इसको run करने का plan करोगे python escape as normal.py तो यह आपको output देने वाला है, line A और new line पर आपको line B देने वाला है लेकिन मेरी requirement यह नहीं है, मैं चाहता हूँ as it is यह print हो जाए मतलब अगर मैं slash t लिखूँ तो मुझे screen के उपर उसको भी print करना है ठीक है तो उस case में यह successful नहीं है क्योंकि यह तो एक escape sequence बन गया तो मुझे इस escape sequence को एक normal text बनाना पड़ेगा क्योंकि escape sequence तो print हो ही नहीं सकते लेकिन normal text जो है वो print हो जाता है अब इससे क्या मतलब है अब अगर मैं यहाँ पर दो बार slash लगा दो तो इससे क्या हो जाएगा यह यह दोनों मिल अब देखो आप अगर मैं एक हटा देता हूं यहां से तो आप देख पा रहे हो यह जो slash n है वो red line का है see this दोनों के दोनों red line के है जैसे ही मैं यहाँ पर एक और slash लगाता हूं जो n है वो brown color का बन गया और दोनों slash जो है वो red बन गया मतलब अब n एक normal text बन गया और double slash हमारा escape sequence बन गया ठीक है मतलब यह दोनों के slash मिल करके क्या बन जाएंगे एक single slash तो overall क्या print होगा इन दोनों के कारण एक single slash और इससे print हो जाएगा हमारा एक n ठीक है तो अब अगर मैं आपको इसको run करके दिखा हूं तो यहाँ पर मैंने लिखा python escape as normal.py तो इस screen पर आप देख सकते हो line a slash line b as it is हमारे पास यह output आ चुक है अब यह तो था पहला case आप चाहो तो इसको आप print slash t के case में भी use कर सकते हो line a slash t line b अगर मैं इसको save करके अगर मैं इसको run करता हूं तो tab आ रहा है अगर tab को print करना है तो से महीं लड़ ली यहाँ पर मैंने दो slash लगा दिये और यहाँ पर आ करके मेरे file को मैंने run कर लिया ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो slash t जो है वह print हो गया यह हो गया हमारे पास दो cases अब मेरी requirement यह है कि screen के ऊपर एक backslash print करना है जो कि मैंने आपको दिखाया था लेकिन मुझे यहाँ पर double backslash print करने है triple print करने है तो क्या किया जाए तो यहाँ पर मैंने लिखा print और यहाँ पर आ करके मैंने लिखा this is a backslash ठीक है और यहाँ पर आ करके मैंने double slash लगा दिया और save किया screen को मैं यहाँ पर clear कर रहा हूँ और मेरे file को मैं यहाँ पर run कर रहा हूँ python escape sequence escape as normal.py तो एक single backslash हमारे पास print हो चुका है ठीक है अगर आपकी requirement है कि 2 backslash चाहिए तो आपको यहाँ पर 4 backslash लगाने पड़ेंगे क्योंकि 2 backslash मिलके 1 backslash बनाता है और अगले 2 backslash मिलके 2 backslash बनाएंगे ठीक है total अब चेक कर सकते हो यहाँ पर आपके सामने total 2 backslash आ चुके है अगर आपकी requirement है कि 4 backslash print करने है तो यहाँ पर आपको total 8 backslash लगाने पड़ेंगे इससे एक backslash बनेगा इन दोनों से एक और इससे एक और इससे एक सब मिला के कितना बन जाएगा 4 फाइल को save करके run किया see this चार backslash हमारे पास print हो जाएंगे ठीक है अब move करते हैं हम लोग अगले output की तरफ अब मेरे requirement यह है कि जो मेरा output है न वो कुछ यह होना चाहिए मैं आपको बना के दिखाता हूँ मुझे output चाहिए slash double quote slash single quote मुझे as it is screen के उपर यही print करना है slash double quote slash single quote तो अगर आप यह सोचोगे कि आप इसको as it is print में लिख दोगे तो यह भी काम नहीं करेगा ठीक है अगर आपने यहां पर लिख दिया slash double quote space slash single quote save अगर मैं करूँगा तो आपके पास double quote और single quote प्रिंट हो जाएगा मैंने इसको यहां पर clear कर दिया और मेरे file को मैं यहां पर run कर रहा हूँ ठीक है तो आप देख सकते हो screen के उपर आपके सामने आ रहा है यह double quote और single quote अब यह क्यों हुआ slash double quote जो हमने last lecture के अंदर escape sequence में पढ़ा हुआ था कि अगर आप slash double quote लगाओगे तो वह double quote देगा आपको similarly अगर आप slash single quote लगाओगे तो वह single quote देगा ठीक है तो screen के उपर भी as it is वही print हो गया लेकिन मुझे print is exactly यही करना है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा यहां पे तीन बर slash लगाओँगा और यहां पे भी मैंने तीन बर slash लगाओँगा तो overall क्या बन जाएगा हमारा तीन slash double quote तीन slash single quote confusing है लेकिन डाइग्राम के जरीए मैं आपको इसको समझाओँगा चीक है तो मैंने इसको clear कर दिया और मेरे file को यहां पे मैं run कर रहा हूँ clear करके python escape as normal.py see this slash double quote slash single quote अब यह confusing है इसको समझने के लिए मैं आपको यहां पे equation कराता हूँ बहुत ही छोटा सा equation है आप उसको समझिएगा comment करके मैं आपको बताता हूँ मैंने आपको last lecture के according table में क्या कराया था slash और single quote क्या बनाता है overall single quote ठीक है तो यहां पे मैंने लिखा slash single quote यह आपको overall देने वाला है single quote ठीक है pbt के according अगर हम यहां पे double slash लगाएंगे तो यह हमें overall क्या देगा एक slash print करके देदेगा ठीक है तो अगर मैं यहाँ पे double slash लगाऊंगा तो overall मुझे single slash मिलेगा ठीक है अब अगर मैं इसको a मान लेता हूँ equation के according maths का और नीचे आ करके अगर मैं इसको b मान लू तो अगर आप इन दोनों को plus करते हो न तो इससे क्या मिलेगा आपको answer दोनों को plus करोगे तो क्या मिलेगा एक slash और दो slash कितने बन जाएंगे तीन slash और साथ में एक single quote ठीक है और इस तरफ क्या बनेगा हमारे पास अगर आप कुछ ऐसा लिखोगे तो overall आपको answer क्या मिलेगा slash और single quote तो यहाँ पर मैंने लिख दिया slash और single quote ठीक है तो यही उपर हुआ हमने क्या किया यहाँ पर तीन slash और single quote लिखा तो overall answer हमें मिला single quote I don't think इसमें आपको कोई doubt होना चाहिए similarly दूसरा equation है हमारे पास अब यहाँ पर अगर मैं आपको check कराऊ अगर आप slash और double quote लगाओगे तो overall आपको क्या मिलता है double quote ठीक है तो अगर आप slash और double quote लगाओगे तो overall आपको एक double quote मिल जाएगा ठीक अगर आप दो slash लगाओगे तो वो तो as it is यही रहेगा अब अगर दोनों का हम plus करेंगे तो क्या मिलेगा हमें यहाँ पे, slash और double quote भी था यहाँ पे, तो यह हो जाएगा हमारा तीन slash और उपर का एक double quote अड़ करने के बाद, ठीक है, और इस तरफ क्या मिलेगा हमें, यहाँ पे यह overall double quote बना रहा था, सिर इसमें table के according समझाता हूँ, एक slash और double quote जो है न, यह आपको overall double quote देगा, तो मैंने पहली line पे क्या लिखा, एक slash double quote, overall double quote मिलेगा मुझे, दो बड़ slash लगाओगे तो आपको यह single slash देगा, मैंने उसको भी लिख दिया, इसको equation A मान लिया, इसको B मान लिया, overall क्या बना यह, तीन slash बन गया, और उपर का एक double quote यहाँ प्लस हो गया, यह क्या बन गया, एक slash और double quote, तो यहाँ पे आ करके मैंने लिख दिया, एक slash और double quote, इसलिए जब मैंने तीन slash और double quote लगाए तो overall हमारा यह answer आया, clear है, starting के कुछ एक दो lecture और होंगे, जो थोड़े से अजीब हो गरीब आपको लग सकते हैं, लेकिन हमें base को समझना बहुत ज़रूरी है, print के line के साथ हमें maximum चीज़े आनी चाहिए, तभी जा करके आगे मैं आपको game development सिखा पाऊंगा, software development सिखा पाऊंगा, application development सिखा पाऊंगा, तो यह base है, जब तक हम इसको अच्छे सा नहीं समझेंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे और गलतिया करेंगे, चीक है, तो I hope आपको escape as a normal text समझ में आ चुका होगा, अगर यह वीडियो आपको अच्छा को जाके देखे, game development, whatsapp की तरह, chat application development, google की तरह, search engine, website development, already मैंने आपको सिखाया हुआ, मैं मिलता है आपसे अगली वीडियो में, thanks for watching guys,